शिनचनजी ऑनलाइन सेमिनार
Shincheonji Online Seminar. Testimony on Prophecy and Fulfillment of Revelation, God's New Covenant.
प्रकाशित वाक्य के भविष्यवाणी और पूर्ति, परमेश्वर की नई वाचा।
Book of Revelation is throughout the whole world.
प्रकाशित वाक्य आज पूरे दुनिया में इसके बारे में गवाही दी जा रही है और अगस्त और सितंबर में हमने पहला और दूसरा शिनचनजी ऑनलाइन सेमिनार का आयोजन किया और इसमें लगभग तीस हज़ार से ज़्यादा लोगों ने भाग लिया और बारह अलग क्षेत्रों से लगभग 1800 पादरियों ने इसमें बहुत रुचि ली।
August and September 2021. Shincheonji Seminar held online. 30,372 people participated from 12 regions throughout the Great enthusiastic response from 1,800 pastors.
आखिरकार प्रकाशित वाक्य खुल चुका है और 2000 सालों में
Finally, the book of Revelation has been opened for the first time in 2,000 years.
परमेश्वर के जो राज्य के भेद हैं, प्रकाशित वाक्य के बारे में आज हमारे शिनचनजी के जो अगुए हैं और जो बारह गोत्र के प्रधान हैं, वे अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक हफ़्ते में दो बार पूरी दुनिया में इसका प्रसार करते हैं।
The secrets of the kingdom of heaven inside the book of Revelation, the new covenant, told by the chairman of Shincheonji and 12 tribe leaders. Of October till 27th of December, Thursday, 10 a.m., broadcasting worldwide Shincheonji online seminar.
हम आपको इस प्रकाशित वाक्य के भविष्यवाणी और पूर्ति की गवाही के इस सेमिनार में निमंत्रित करते हैं।
We invite you to the testimony of prophecy and fulfillment of Revelation, God's new covenant.
पूरी दुनिया में परमेश्वर के प्रिय लोग, जिनकी आशा स्वर्ग के राज्य में है, आप सबसे मिलकर अच्छा लगा। मेरा नाम यू जे वुक है और मैं पतरस गोत्र से हूँ, जो कि शिनचनजी कलीसिया की है। आज हमारे साथ शिनचनजी के इस सेमिनार में जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आज का शीर्षक है शिनचनजी ऑनलाइन सेमिनार प्रकाशित वाक्य के भविष्यवाणी और पूर्ति की गवाही, परमेश्वर की नई वाचा। हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं जिन्होंने हमें ये अवसर दिया और हम आशा करते हैं कि जो लोग इस सेमिनार में आज जुड़ रहे हैं वे सभी परमेश्वर के अनुग्रह और उनके प्रेम से भरपूर होंगे। तो चलिए हम अपने दिलों को एकत्रित करें और परमेश्वर को हम प्रार्थना दें। हे परमेश्वर पिता, जो सबसे पवित्र हैं और जो प्रेम से भरपूर हैं, हम आपको तहे दिल से आपका धन्यवाद करते हैं कि हमें आपने ये दिन दिया जो पूरी दुनिया से सबसे ज़्यादा मूल्यवान है। आज इस शिनचनजी ऑनलाइन सेमिनार में जितने भी लोग आए हैं, कृपया तू उन्हें आशीष दे और अपनी अनुग्रह उन पर दे। और आज हम आपको यीशु के उस दूत के लिए धन्यवाद देते हैं जो आज शिनचनजी के अध्यक्ष हैं, जिनके माध्यम से हम प्रकाशित वाक्य को जानने पाते हैं। ये वे वाचा के पादरी हैं जिनके द्वारा जिनके द्वारा जो बारह गोत्र के प्रधान हैं, उन्होंने भी वचन सीखा और आज ये वचन पूरी दुनिया में जाता है। इस समय तेरी पवित्र आत्मा हमारी अगुवाई कर सके ताकि हम इस सेमिनार के द्वारा तुझे महिमा दे सकें।
और जो भी इंस्ट्रक्टर है उनके लफ्ज़ों का नेतृत्व तू कर, ताकि वे भी तेरे वचन की गवाही दे सके और हम भी प्रेम और अनुग्रह से भरपूर होने पाएँ। हम विनती करते हैं कि ये सेमिनार बहुत ही मूल्यवान होगा और पूरी दुनिया के लोग तुझे महिमा दें, जैसे कि आज प्रकाशित वाक्य के जो वचन है उसकी पूर्ति की गवाही दी जाती है। ये सारी विनती हम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, जो प्रेम से भरे हैं। आमीन।
Testimony and prophecy and fulfillment of Revelation.
प्रकाशित वाक्य के भविष्यवाणी और पूर्ति की गवाही परमेश्वर की नई वाचा। पिछले सेमिनार को जारी रखते हुए आज हम प्रकाशित वाक्य चौदह के बारे में पढ़ेंगे।
We Shincheonji, 12 tribes,
हम शिनचनजी बारह गोत्र आज प्रकाशित वाक्य के सभी वचन के बारे में स्पष्ट रूप से गवाही देते हैं, क्योंकि हमें जो वाचा के पादरी है, जो चरवाहे, जो शिनचनजी के अध्यक्ष हैं, उनके माध्यम से सभी चीज़ें जानने को मिली हैं।
God's word and Jesus
तो चलिए आज प्रकाशित वाक्य चौदह के उस सिय्योन पर्वत और एक लाख चवालीस हजार के बारे में जाने जिन्हें काटा गया है, और उस नए गीत के बारे में भी जाने।
We'll welcome up instructor E.
तो आज हम चलिए उस
Testifying to God's word.
इंस्ट्रक्टर को बुलाते हैं जो आज हमें वचन की गवाही देंगे।
To the religious believers all over the world in the kingdom of heaven, and to the many Christian pastors and family of faith,
पूरी दुनिया में जितने भी धार्मिक नेता हैं और जितने भी पास्टर्स हैं, जितने भी थियोलॉजियंस हैं, जितने भी सदस्य हैं, आप सबसे मिलकर अच्छा लगा।
Jongwoo, who was a
मेरा नाम है ई जॉन वुक और मैं पतरस गोत्र के अंतर्गत नियुक्त किया गया।
from the last today we will go over
पिछली बार को जारी रखते हुए हम प्रकाशित वाक्य चौदह को आज पढ़ेंगे।
the main reference for today will be the hundred
तो आज का जो मुख्य संदर्भ होगा वो होगा एक लाख चवालीस हजार जो प्रथम फल हैं जो सिय्योन पर्वत पर हैं।
the hundred at Mount Zion.
ये प्रथम फल हैं कौन? ये एक लाख चवालीस हजार है कौन जो सिय्योन पर्वत पर है?
This it is written
उसको देखने से पहले हम देख सकते हैं कि एक लाख चवालीस हजार जो है वे उनके माथे पर परमेश्वर और यीशु का नाम लिखा है, है ना?
written on their forehead, sealed with God
ऐसा इसलिए क्योंकि उनका नाम, परमेश्वर और यीशु का नाम उनके माथे पर लिखा है।
on their forehead. Then, when and where did they sealed?
और कब और कहाँ इन्हें मुहरित किया जाता है?
This we will look at the contrast with in Revelation.
तो इसके बारे में चलिए हम प्रकाशित वाक्य में जो विपरीत अध्याय है उसको देखेंगे।
In Revelation, we can see
प्रकाशित वाक्य में हम देख सकते हैं कि तीन जगह पर विपरीत अध्याय है।
chapter 6 and 7, chapter 13 and
प्रकाशित वाक्य छह और सात, प्रकाशित वाक्य तेरह और चौदह और प्रकाशित वाक्य अठारह और उन्नीस। ये विपरीत अध्याय हैं, ये एक दूसरे के विपरीत हैं।
7, in Revelation chapter 2 and end,
आप प्रकाशित वाक्य छह में देख सकते हैं कि एक युग खत्म हो जाता है क्योंकि उन चुने हुए लोगों ने विश्वासघात किया और उनका अंत हो गया।
chapter 7 is
और प्रकाशित वाक्य सात में परमेश्वर का एक नया राज्य शुरू होता है।
God's seal, there will be
उस समय परमेश्वर के मुहर से एक लाख चवालीस हजार लोगों को मुहरित किया जाता है।
also.
और जब हम प्रकाशित वाक्य तेरह और चौदह के बीच में जो संबंध है उसे देखते हैं तो पिछले हम पिछले हमने अध्याय में देखा था बार्थोलोमे के एक गोत्र के प्रधान के माध्यम से कि प्रकाशित वाक्य तेरह में जो लोग हैं वे उन विनाशकों से पशु का चिन्ह पा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने शैतान का झूठा वचन पाया, शैतान का चिन्ह पाया, उसका अनुसरण किया और शैतान के साथ एक हो गए।
When we look at the relationship between chapter 3 we learn chapter through the Bartholomew tribe leader, right? The reason they received Satan's false teaching, acknowledging possession.
इसीलिए जो चुने हुए लोग थे वे विश्वासघाती हो गए और वो न्याय किए गए, तो उन्हें शैतान का चिन्ह मिला।
The people became received destruction. Satan's mark. And in Revelation chapter 14, God
लेकिन प्रकाशित वाक्य चौदह में हम देख सकते हैं कि परमेश्वर यीशु और उस वाचा के पादरी के माध्यम से परमेश्वर की मुहर लोगों पर लगने पाती है।
that's why God is their foreheads.
इसीलिए परमेश्वर और यीशु इनका जो नाम है ये उनके माथे पर लिखा जाता है।
How many
कितने लोग मुहरित होते हैं इस समय,
It's explained as 144.
इसके बारे में कहा गया है कि एक लाख चौवालीस हजार लोग मुहरित होने पाते हैं।
Next is chapter 18 and 19.
और अठारह और उन्नीस देखते हैं हम,
Now, since they accepted Satan's words,
क्योंकि उन लोगों ने शैतान का वचन अपनाया तो शैतान के साथ भी एक हो गए। इसीलिए प्रकाशित वाक्य अठारह में हम देख सकते हैं कि उन्होंने शैतान के साथ विवाह किया, लेकिन जो लोग परमेश्वर के वचन का अनुसरण करते हैं वे उस विवाह भोज में उस मेमने के साथ एक होने पाते हैं।
one at the this that Revelation chapter 14.
तो आज हम प्रकाशित वाक्य चौदह के बारे में पढ़ेंगे।
In Revelation chapter 14, we conclusion appears as a result of receiving Satan's mark God.
प्रकाशित वाक्य चौदह, प्रकाशित वाक्य चौदह में हम देख सकते हैं कि जिनको शैतान का चिन्ह मिलता है और परमेश्वर का चिन्ह मिलता है उनका परिणाम क्या होता है।
Earlier I asked, who are the
पहले मैंने आपसे पूछा था कि एक लाख चवालीस हजार है कौन जो सिय्योन पर्वत पर है, कब और कहाँ इन्हें मुहरित किया जाता है।
when, where did they get See in Revelation chapter 6,
तो आप प्रकाशित वाक्य छह में देख सकते हैं कि एक युग का अंत हो जाता है और एक नया युग प्रकाशित वाक्य सात में शुरू होता है, जो कौन है, एक लाख चवालीस हजार है जो परमेश्वर के वचन से मुहरित हैं।
when the new created, are the filled with as those
वे वे ही हैं जो प्रकाशित वाक्य चौदह में वे लोग हैं जो मुहरित हैं और एक लाख चवालीस हजार जो प्रकट होते हैं।
the 100 When does Revelation chapter 14 fulfill?
प्रकाशित वाक्य चौदह कब पूरा होता है?
Of Revelation chapter
ये प्रकाशित वाक्य तेरह के घटनाओं के बाद होता है।
The events in Revelation the chosen people receive destruction.
ये कटाई के समय होता है, है ना? प्रकाशित वाक्य तेरह में हम देख सकते हैं कि चुने हुए लोगों ने विश्वासघात किया और वे नष्ट हो गए, उन्होंने पशु का चिन्ह पाया। लेकिन प्रकाशित वाक्य चौदह वो सिय्योन पर्वत परमेश्वर के सिंहासन के सामने है।
Revelation chapter
तो प्रकाशित वाक्य चौदह का जो प्रवाह है वो कुछ इस प्रकार है।
verses 1 to 5 is about the sea,
पहले से पांचवें वाक्य में हम उन मुहरित एक लाख चवालीस हजार के बारे में देख सकते हैं जो सिय्योन पर्वत पर हैं।
about the eternal the new song.
छह से आठ में हम उस अनंत काल के सुसमाचार के बारे में सुन सकते हैं जो नया गीत है।
We can
और नौ से बारह में हम देख सकते हैं कि जो लोग पशु का चिन्ह पाते हैं उनका न्याय कैसे होता है।
receive the mark.
Verse 13 to 16
और तेरह से सोलह में हम देख सकते हैं कि जो
being harvested, and verse 17 to 20
काटे गए गेहूँ हैं, उनका क्या होता है और जो सत्रह से बीस है, उनके बारे में क्या लिखा है, वे लोग वे हैं जिनकी कटाई नहीं होती है।
who live as how they We will learn about Revelation chapter 14 today
तो आज हम प्रकाशित वाक्य चौदह के बारे में जानेंगे
regarding the faith that leads to the kingdom of heaven.
और ये उस विश्वास के बारे में है जो हमें स्वर्ग के राज्य में लेके जा, जाने पाता है।
This is very it would be nice points well.
ये एक लाख चवालीस हजार कौन है? हमें बहुत जानने की जरूरत है, है ना? तो चलिए आज हमने ये मुख्य संदर्भ पढ़ा तो आगे चलते हैं।
In order to the Mount Zion are
अब ये एक लाख चवालीस हजार जो मुहूर्त हैं, ये कौन है?
5.
इसके बारे में चलिए पढ़ते हैं पहले से पांचवें आयत में। प्रकाशित वाक्य चौदह एक से पांच। फिर मैंने दृष्टि की और देखो, वह मेमना सिय्योन पहाड़ पर खड़ा है और उसके साथ एक लाख चवालीस हजार जन हैं, जिनके माथे पर उसका और उसके पिता का नाम लिखा हुआ है। और स्वर्ग से मुझे एक ऐसा शब्द सुनाई दिया जो जल की बहुत धाराओं और बड़े गर्जन के जैसा शब्द था। और जो शब्द मैंने सुना वह ऐसा था मानो वीणा बजाने वाले वीणा बजाते हो। और वे सिंहासन के सामने और चारों प्राणियों और प्राचीनों के सामने मानो एक नया गीत गा रहे थे। और उन एक लाख चवालीस हजार जनों को छोड़ जो पृथ्वी पर से मोल लिए गए थे, कोई वह गीत न सीख सकता था। ये वे हैं जो स्त्रियों के साथ अशुद्ध नहीं हुए पर कुंवारे हैं। ये वे ही है कि जहां कहीं मेमना जाता है वे उसके पीछे हो लेते हैं। ये तो परमेश्वर और मेमने के निमित्त पहले फल होने के लिए मनुष्य में से मोल लिए गए हैं और उनके मुंह में कोई झूठ न निकला था, वे निर्दोष हैं।
Yes, you read well. It starts off, then I looked.
तो हम देख सकते हैं कि मैंने देखा है ना।
Revelation chapter 14 is a continuation.
तो प्रकाशित वाक्य चौदह हम देख सकते हैं वो प्रकाशित वाक्य तेरह के बाद जारी रहता है।
I looked, stating that this I one person
तो यहाँ पे एक व्यक्ति है जो देखता है, है ना?
Revelations fulfilled.
उसने कहा मैंने दृष्टि की। कौन है ये? ये व्यक्ति वो है जो प्रकाशित वाक्य के पूर्ति के समय सारी चीजें देखता है।
Events of Revelation.
2000 साल पहले यूहन्ना ने प्रकाशित वाक्य को एक दृष्टांत में, दर्शन में देखा, लेकिन आज प्रकाशित वाक्य की पूर्ति के समय एक व्यक्ति है, वाचा का पादरी नया यूहन्ना, जो इस पूर्ति को देखता है और वो सारी घटनाएं, सारी चीजें देखता है।
Revelation we can new that one all these things fulfilled. Now we will look at the main reference.
तो चलिए आज मुख्य संदर्भ को देखते हैं।
Standing on Mount
उसमें लिखा है कि एक मेमना है जो सिय्योन पहाड़ पर खड़ा है और उसके साथ एक लाख चवालीस हजार जन है।
The reason why these words are important is because
ये जरूरी क्यों है? क्योंकि हमारी जो आशा है वो यीशु मसीह से मिलना है, है ना, दूसरे आगमन पर, है कि नहीं?
Jesus returns
जब यीशु आते हैं वे कहाँ आएंगे?
to Mount Zion.
वे सिय्योन पर्वत पर आएंगे।
The 144,000
तो एक लाख चवालीस हजार जो लोग हैं वे वे लोग हैं जो यीशु मसीह से मिलते हैं जब वे दूसरे आगमन पर आते हैं, है ना?
when he then in order to understand the 144,000
तो इस एक लाख चवालीस हजार को जानने के लिए हमें ये जानने की जरूरत है कि सिय्योन पर्वत है कहाँ और वो घटना स्थल कहाँ है जहां यीशु आते हैं।
Zion, 44,000, and then understand 44,000.
तभी हम एक लाख चवालीस हजार को जानने पाएंगे।
We can see there is a Physical Mount Zion.
तो हम देख सकते हैं कि एक भौतिक सिय्योन पर्वत है। आप देख सकते हैं वो यरूशलेम है इज़राइल में।
It is a mountain that has an
एक ये पर्वत है जो लगभग 800 मीटर ऊँचा है और ये वो जगह है जहाँ इब्राहिम, इसहाक, याकूब ये सब लोग रहे थे।
Abraham, Isaac, and King of Israel, King David, built. From that time, Mount Zion became the religious center of Israel.
और जो इज़राइल का राजा था दाऊद, उसने वहाँ पे अपना महल बनाया और वहाँ से सिय्योन पर्वत क्या है, सिय्योन पर्वत एक धार्मिक केंद्र बन गया।
Then, when will he return?
तो सिय्योन पर्वत क्या है? सिय्योन पर्वत यरूशलेम को भी दर्शाता है और चुने हुए लोगों को भी दर्शाता है।
44,000 need to ride an airplane to get to Mount Zion.
तो यीशु मसीह जब वापस आते हैं तो क्या वो भौतिक पर्वत पर आएँगे, भौतिक इज़राइल में आएँगे?
It's not Mount Zion.
अगर ऐसा है तो हमें क्या है, टिकट लेकर जहाज़ से, हवाई जहाज़ से इज़राइल जाने की जरूरत है, है ना?
For this.
लेकिन प्रकाशित वाक्य जब पूरा होता है तो ये भौतिक सिय्योन पर्वत नहीं है, लेकिन ये आलंकारिक पर्वत है, आलंकारिक सिय्योन पर्वत है।
Understand at the
इसको आप हमेशा याद रखें।
Zion is symbolizing chosen people.
तो ये आत्मिक या आलंकारिक सिय्योन पर्वत है, ये क्या है इसके बारे में जानते हैं।
First and chosen God
चलिए सिय्योन के बारे में जानते हैं।
14.
सिय्योन का शब्द क्या है? सिय्योन शब्द का मतलब है चुने हुए लोग।
Zion of the Holy One of Israel.
सिय्योन का मतलब है चुने हुए लोग जिन्हें परमेश्वर ने चुना है। आप यशायाह 60 उसके 14 में देख सकते हैं, तो उसमें क्या लिखा है?
Come,
तुम्हें परमेश्वर का नगरी उस पवित्र नगर कहलाया जाएगा।
you who then Zion
और जकारिया दो के साथ में हम देख सकते हैं कि सिय्योन तुम उस बाबुल में से निकल आओ, है ना, ऐसा लिखा है।
Zion then what mountain have?
तो ये जो सिय्योन है ये एक व्यक्ति को दर्शाया जाता है।
Trees, animals that symbolize where these people are gathered,
सिय्योन यानी कि चुने हुए लोग। अब ये पर्वत का क्या मतलब है?
an organization.
एक पर्वत आप देख सकते हैं कि किस तरह की चीजों से बना है।
It says that where gather
पर्वत में मिट्टी होते हैं, पेड़ होते हैं, पशु होते हैं, हर तरह की चीजें होती हैं जो एक संगठन को दर्शाता है।
in
तो हम क्या कहते हैं? हम कहते हैं कि जब बहुत बड़ी भीड़ आती है, बहुत सारे लोग हो जाते हैं, तो एक पहाड़ की तरह हो जाते हैं, है ना?
the mountain of salvation.
ऐसा हम कहते हैं।
It's not a literal mountain, but just as we see in Revelation,
सागर की तरह, पहाड़ की तरह, ऐसा हम बोलते हैं।
it is figurative.
और प्रकाशित वाक्य में भी हम देख सकते हैं कि तीन प्रकार के पर्वत हैं, विश्वासघात के पहाड़, विनाश के पहाड़ और उद्धार के पहाड़।
Chapter 8, see a thrown into the sea.
यही पर्वत जो है ये भौतिक पर्वत नहीं है, लेकिन ये आलंकारिक पर्वत है, जैसे कि प्रकाशित वाक्य 11 में हमने देखा। और प्रकाशित वाक्य 8 में भी हम देख सकते हैं कि एक बहुत बड़ा पहाड़ है, वो जलकर समुद्र में फेंक दिया गया।
Chapter 17, verse 9 to 10, we see
ये वो पहाड़ था जो जल गया, ये तंबू का मंदिर था जिसे क्या है, बाहर उन अन्य जातियों में फेंक दिया गया।
seven heads, ten horns, and they are
ये विनाशघात का पहाड़ था। और प्रकाशित वाक्य 17 के 9 से 10 में आप देख सकते हैं कि विनाशक है जो सात सिर और दस सींग हैं, और हम देख सकते हैं कि वहां वहां सात पहाड़ हैं,
Jesus the Lamb is standing, and this is a
वहां सात पहाड़ है। और
that's why when We see Mount Zion, it's the place chosen people,
ये वो विनाश का पहाड़ है और प्रकाशित वाक्य चौदह में हम देख सकते हैं कि एक पहाड़ है जहाँ यीशु खड़ा है और ये उद्धार का पहाड़ है।
and it is the church around. The reality of this is a 12.
तो हम जब प्रकाशित वाक्य को देखते हैं तो क्या है ये सिय्योन पर्वत है जहाँ परमेश्वर के लोग एकत्रित हुए हैं।
Why is it the 12 is 144,000?
ये एक संगठन है जो यीशु पर केंद्रित है, है ना?
Chapter 7 is recorded as
इसकी वास्तविकता क्या है? नए आध्यात्मिक इज़राइल के बारह गोत्र, ये है उसकी वास्तविकता।
that's Mount Zion refers to the 12 tribes.
अब ये बारह गोत्र क्यों है? क्यों? क्योंकि एक लाख चवालीस हजार है, है ना?
Are the
आप प्रकाशित वाक्य सात में देखो, प्रकाशित वाक्य सात में जो एक लाख चवालीस हजार है वे मोहरित बारह गोत्र के बारह गोत्र के सदस्य हैं।
of new Israel.
इसीलिए सिय्योन पर्वत क्या है? वो एक लाख चवालीस हजार है जहाँ बारह गोत्र से हर से बारह हजार लोग मोहरित हैं।
They are kingdom of new
अब ये लोग कौन हैं?
How did Zion the 12
ये उस नए आध्यात्मिक इज़राइल के राज्य और याजक हैं।
4 it says they are the first fruits.
और एक युग खत्म हो जाता है और एक नया युग शुरू होता है।
Harvested
अब ये परमेश्वर के नए युग में राज्य और याजक हैं।
are they aren't the weeds that were
हम देख सकते हैं कि प्रकाशित वाक्य चौदह उसके चार में हम देख सकते हैं वे क्या है?
wheat like
वे प्रथम फल हैं, है ना?
How were they
वे प्रथम फल है, वे पहले फल है।
when Revelation chapter 14 14 to 16 until later.
वे जंगली पौधे नहीं हैं जिनको नहीं काटा गया, लेकिन वे गेहूँ हैं जिनको काटा गया है।
144,000, it's recorded that the name of God and Jesus are recorded on their foreheads, right?
और प्रकाशित वाक्य चौदह और चौदह के सोलह में हम देख सकते हैं कि इनकी कटाई कैसे होती है, उसके बारे में हम बाद में जानेंगे।
Then is right?
और हम देख सकते हैं कि इन एक लाख चवालीस हजार पर परमेश्वर और यीशु की मुहर लगी है।
You can see
उनके माथे पर परमेश्वर और यीशु की मुहर लगी है। तो आपको क्या लगता है कि उनके माथे पर सच में परमेश्वर और यीशु का नाम लिखा होगा?
words where the name of God and Jesus are on their
नहीं। परमेश्वर और यीशु का नाम का मतलब है वे परमेश्वर और यीशु से संबंधित हैं।
God and Jesus are recorded in their heart, sealed with being
हम देख सकते हैं कि आदि में वचन परमेश्वर था, यानी कि परमेश्वर और यीशु का वचन होना,
Hebrews chapter 8 verse 10.
परमेश्वर और यीशु का वचन उनके मन में, उनके हृदय में होना, वे लोग परमेश्वर के लोग कहलाए जा सकते हैं।
God will be their
और ये है उसका मतलब कि उनके माथे पर परमेश्वर और यीशु का नाम लिखा है। आप इब्रानियों आठ के दस में देख सकते हैं कि परमेश्वर ने कहा कि जब वो नई वाचा बनाएगा तो परमेश्वर कहते हैं कि मैं उनका परमेश्वर होऊँगा और वे मेरे लोग होंगे।
are sealed in chapter. On the other hand, we can see in Revelation chapter 13,
इसीलिए वे लोग वे हैं जो परमेश्वर के लोग कहलाए जाते हैं।
in Revelation chapter 17, verse 5, prostitute
परमेश्वर उन्हें अपने लोगों के रूप में स्वीकार करता है। ये वे लोग हैं जिन्हें प्रकाशित वाक्य सात उसके एक से आठ में मोहरित किया गया।
mystery.
लेकिन प्रकाशित वाक्य तेरह में हम देख सकते हैं कि वे लोग हैं जो शैतान के चिन्ह से मुहरित हैं।
Revelation chapter Babylon,
और प्रकाशित वाक्य सत्रह के पाँच में हम देख सकते हैं कि एक बड़ी वैश्या है जो क्या है?
it's people who
झूठा पादरी। और उसके माथे पर एक रह, एक शब्द लिखा है, वो है बाबुल, जिस जो एक रहस्य है। और बाबुल क्या है? बाबुल प्रकाशित वाक्य अठारह में हम देख सकते हैं कि एक दुष्ट दुष्ट का क्या है वो? दुष्ट का वो घर है। सभी जो दुष्ट आत्माएँ हैं उनका घर है और वो एक शैतान का घर है। मैं आपसे पूछता हूँ, कौन लोग हैं जो परमेश्वर के राज्य में प्रवेश कर सकते हैं? क्या ये वे लोग नहीं होंगे जिनके माथे पर, जिनके हृदय पर परमेश्वर का वचन होगा?
And recorded in the hearts and minds
तो क्या आप इस समय जो आपका वचन
the kingdom of heaven becoming the
सुनते हैं तो क्या आप सभी चीजों का अनुसरण कर सकते हैं?
We will take a look
नहीं, आपको क्या है, आपको देखने की जरूरत है, है ना? आपको जांचने की जरूरत है कि क्या वचन परमेश्वर का है या वचन शैतान का है।
of the roar water, loud peal of also
आपको खुद जांचने की जरूरत है।
harpist playing their harps.
हम हर कोई वचन जो हम सुनते हैं ऐसे ही उसका अनुसरण नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जो वचन हम ग्रहण करते हैं, जो वचन हमारे पास है, वो हमें बताता है कि हम या तो परमेश्वर से संबंधित है या शैतान से संबंधित है।
That has come down chapter Revelation chapter 20 that holy
और हम देख सकते हैं कि उस स्वर्गदूत में क्या है, और एक आवाज सुनी गई, और एक आवाज सुनी गई, वहाँ एक नया गीत गाया गया।
heaven and new earth. Place is also in Revelation
हम देखते हैं कि प्रकाशित वाक्य चार में हम, हमने उस स्वर्ग के राज्य के बारे में देखा जो स्वर्ग में है।
sealed 12 tribes. That that place Mount
और प्रकाशित वाक्य 21 में हम देख सकते हैं कि ये जो स्वर्ग है ये पृथ्वी पर उतर आता है,
one with.
और ये वो जगह है जहाँ वो परमेश्वर के बारह गोत्र के लोग हैं, परमेश्वर के संतान हैं।
The sound from
ये वही जगह है जो सिय्योन कहलाता है।
and we can understand it as
सिय्योन पर्वत वो जगह है जहाँ परमेश्वर का जो मंदिर है, परमेश्वर का तंबू, वो नीचे आता है और उसके साथ एक होने पाता है।
this place where God's throne is
तो ये जो स्वर्ग का जो आवाज है,
144,000 sang a new song
ये वो स्वर्ग की जो आवाज है, ये क्या है? ये परमेश्वर की आवाज है।
No one could learn
अब ये जो सिंहासन है, जहाँ परमेश्वर का सिंहासन है, यहाँ पर जो एक लाख चवालीस हजार मुहूर्त हैं, वे लोग उन चा, चारों प्राणियों और प्राचीनों के सामने एक नया गीत गाते थे, और उन एक लाख चवालीस हजार जनों के छोड़ जो पृथ्वी में से मोल लिए गए हैं, कोई भी ये गीत नहीं गा सकता था।
and redeem then what new sung. That's why we gospel of prophecy, and we can
तो ये नया गीत है क्या? अब ये गीत क्या है हमें जानने की जरूरत है, ठीक है।
which was never heard before, is a gospel of the fulfillment of the prophecies.
गीत पुराने समय में क्या है, भविष्य के जो भविष्यवाणी के बारे में गाया जाता था, यानी कि गीतों में भी परमेश्वर की भविष्यवाणी छिपी हुई थी।
Testifying what kind of word of Revelation? Of the prophecies of Revelation.
और ये जो नया गीत है ये क्या है? ये नया गीत वो गीत है जो भविष्यवाणियों के पूर्ति के बारे में गवाही देता है।
Song as seen in Chapter 5, verse 4,
तो ये जो नया गीत है, ये क्या है? प्रकाशित वाक्य में जो नया गीत गाया जाता है, ये क्या है? ये प्रकाशित वाक्य की भविष्यवाणी और उसके पूर्ति के बारे में जो गवाही है, वो गीत है।
44,000 sing the new song. Song they sing 6 is
अगर गीत एक वचन है तो नया गीत क्या है? नया वचन। ये वही गीत है जो प्रकाशित वाक्य पाँच, उसके आठ से नौ में जो चारों प्राचीन और चौबीस जो चौबीस प्राचीन और चार जीवित प्राणी गाते थे।
can sing. Then, what is the reason to which why only the hundred
और प्रकाशित वाक्य चौदह के छह में हम देख सकते हैं, वे जो नया गीत गाते हैं, उसे अनंत काल का गीत कहा गया, अनंत काल का सुसमाचार कहा गया।
to this throne has come upon
तो ये जो नया गीत है, जो सिर्फ़ एक लाख चवालीस हज़ार लोग गा सकते हैं, ये प्रकाशित वाक्य के पूर्ति के गवाही है।
God's shepherd is right?
और ऐसा क्यों है कि सिर्फ़ एक लाख चवालीस हज़ार ये गीत सीख सकते थे?
Thomas shepherd who saw all the fulfillment.
उनके अलावा कोई नहीं सीख सकता था।
That's why
इसलिए क्योंकि परमेश्वर का जो सिंहासन है, वो सिय्योन पर्वत पर आता है और जहाँ परमेश्वर का सिंहासन आता है, वहाँ परमेश्वर का चरवाहा होता है।
God upon it says that Jesus
क्योंकि एक व्यक्ति है जिसने सारी चीज़ें देखी और सुनी, सभी जो भौतिक पूर्ति है उसके बारे में जाना है।
is where God
इसीलिए प्रकाशित वाक्य तीन के बारह में हम देख सकते हैं कि जो जय पाता है कि उस पर परमेश्वर, यीशु और जो आत्मिक स्वर्ग है वो उस पर आता है।
comes as seen in Revelation 2 testified heard
और प्रकाशित वाक्य तीन के इक्कीस में लिखा है कि जो जय पाता है वो यीशु मसीह के साथ उसके सिंहासन पर बैठेगा।
and is a witness saw and heard.
यानी कि जहाँ वो जय पाता है वहाँ यीशु मसीह का सिंहासन है और परमेश्वर का सिंहासन है, है ना?
Therefore,
और आप प्रकाशित वाक्य एक के दो में देख सकते हैं कि वो चरवाहा है जो वो सारी चीजें देखता है, सुनता है, उसकी गवाही देता है।
witness song
और उसे प्रकाशित वाक्य दस में वो खुली पुस्तक मिली और प्रकाशित वाक्य बाईस के आठ और सोलह में आप देख सकते हैं कि उसने प्रकाशित वाक्य के सभी घटनाओं को देखा।
is proof of confirming
इसीलिए क्योंकि जो एक लाख चवालीस हजार है वे उस वाचा के पादरी से, उस चरवाहा से वे सीख सकते हैं, इसीलिए वे ही है जो ये नया गीत गा सकते हैं।
spiritual realm of heaven with it.
तो ये नया गीत इतना महत्वपूर्ण क्यों है?
Shepherd is there too. Then what is this?
ये नया गीत जब प्रकट होता है वो इस चीज का सबूत है कि ये सिय्योन पर्वत है और ये एक लाख चवालीस हजार है।
Isn't it we have become the kingdom of heaven?
ये सिय्योन पर्वत किस तरह का जगह है?
There,
सिय्योन पर्वत उस तरह का जगह है जहाँ परमेश्वर, यीशु और जो आत्माएँ हैं, पवित्र आत्माएँ, वे उनके साथ एक हैं।
if it's the 144,000, they must
तो ये स्वर्ग का राज्य है जिसकी हम कामना करते हैं।
the new song must come out from there.
तो क्या हर कोई यहाँ जा सकता है?
New song is
क्या हर कोई अपनी मर्जी से सिय्योन पर्वत का सदस्य बन सकता है?
Mount Zion.
ऐसा नहीं है।
हम्म।
If the word of revelation is not
अगर ये एक लाख चवालीस हजार है तो इनको क्या है, नया गीत गाने की जरूरत है।
nor is sense,
और ये अगर सिय्योन पर्वत है वहाँ से एक नया गीत आने की जरूरत है। इसीलिए ये नया गीत जहाँ से निकलता है वो इस चीज का सबूत है कि वहाँ पे सिय्योन पर्वत है और वहाँ एक लाख चवालीस हजार लोग मुहरित हैं।
44,000
अगर वहाँ नया गीत नहीं है तो वो सिय्योन पर्वत नहीं है, ने ना ही वहाँ एक लाख चौवालीस हजार जन मोहरित हैं।
Call themselves women, but kept themselves pure.
तो एक लाख चौवालीस हजार जन कौन है, किस तरह के लोग हैं? चलिए उस पर एक नजर डालते हैं।
Not a physical woman, but a
हमें ये जानने की जरूरत है कि ये एक लाख चौवालीस हजार जन कौन है।
2,000 years
अगर हम जानेंगे तो हम उनकी तरह बन सकते हैं, है ना?
that testify the word of God.
तो हम देख सकते हैं कि उन्होंने अपने आप को कुआरा कुआरा रखा और वे स्त्रियों के साथ अशुद्ध नहीं हुए। अब ये स्त्री कौन है? ये भौतिक स्त्री नहीं है, है ना? ये आत्मिक स्त्री है, एक चरवाहा, एक पादरी।
Calls Timothy.
2000 साल पहले जो पौलुस थे, प्रेरित पौलुस, उन्होंने भी परमेश्वर का वचन दिया और उन्होंने अपने आप को क्या है, आलंकारिक स्त्री कहा।
Because the word is the seed, is figuratively for various congregation members,
उन्होंने कहा कि मैं गर्भवती की पीड़ा में हूँ, जच्चा की पीड़ा में हूँ। उन्होंने कहा कि मैं दूध पिलाता हूँ और उन्होंने तीमुथियुस को भी अपना पुत्र कहा, जबकि प्रेरित पौलुस जो थे उनके उनका विवाह नहीं हुआ था।
then that what kind of
क्योंकि वचन बीज है, एक पादरी जो उस बीज को ग्रहण करता है वो एक स्त्री बनता है और मंडली के सदस्यों को उनका पोषण करता है।
seed, but with Satan
तो उस तरह का जो व्यक्ति है, उस तरह का जो पादरी है, उसे स्त्री कहा जाता है।
Satan gives birth to
आप प्रकाशित वाक्य में किस तरह के स्त्री है जो दुष्ट हैं, जो भ्रष्ट है, वे झूठे पादरी हैं, है ना?
it's a as a prostitute, and in Revelation chapter 2, verse 20, it's
उनके पास परमेश्वर का बीज नहीं है, लेकिन उनके पास शैतान का बीज है, जो कि जंगली पौधे हैं, और वे शैतान की संतान को जन्म देते हैं।
God's. Revelation chapter 17, see the mother of prostitutes and of the abominations of the earth.
तो ये झूठे पादरी हैं जिनके बारे में प्रकाशित वाक्य दो के बीस में हम देख सकते हैं कि इजाबेल, है ना, इजाबेल लिखा हुआ है, जो परमेश्वर के दासों को मूर्तियों का भोजन खिलाता है।
Commits adultery of the earth. Tabernacle, chapter 3, Satan's mark. However,
और प्रकाशित वाक्य सत्रह एक से पांच में हम देख सकते हैं कि उन सभी चीजों की जो, उन सभी बाबुल की जो वैश्या है, जो बड़ी वैश्या है, वो है जो शैतान से संबंधित है।
become one with them, themselves, but kept
वे लोग वे पादरी हैं जो प्रकाशित वाक्य तेरह में उस तंबू के मंदिर में प्रवेश कर सभी को शैतान का चिन्ह देते हैं।
the false two. They were the ones who followed the Lamb.
लेकिन जो एक लाख चवालीस हजार है, वे शैतान के साथ एक नहीं होते हैं, वे व्यभिचार नहीं करते हैं, वे अपने आप को शुद्ध रखते हैं, अपने विश्वास को बनाए रखते हैं।
They it says they men and offered as first fruits.
वे उन झूठे पादरियों के वचन को नहीं सुनते हैं।
Those who are owned and saved by Jesus
वे मसीह के पीछे, उस मेमने के पीछे चलते हैं जहां कहीं वह जाता है, और वे सिर्फ मसीह के वचन का अनुसरण करते हैं।
says that they are first fruits is because 2,000
और कहा गया कि उन्हें सभी जो मनुष्यों में से मोल लिया गया है और वे निमित्त पहले फल बन गए हैं।
seed of the gospel time in spiritual farming, they are The fruits, congregation refers to here are called the first.
और उन्हें पहला फल क्यों कहा गया? क्योंकि 2000 साल पहले यीशु मसीह ने परमेश्वर के वचन के बीज को बोया है ना?
That's why
और 2000 साल से क्या है, ये बीज उग रहे हैं।
who receive salvation as their sins Jesus and as the they are purchased blood
और इस आत्मिक खेती में, इस आत्मिक किसानी में सबसे पहले, पहली बार जो परमेश्वर के बीज से लोग उगे हैं और आज कटने पाए हैं, उन्हें पहला फल कहा जाता है।
by his they are harvested as
इसीलिए ये एक लाख चवालीस हजार जो जन हैं वे उद्धार पाते हैं, क्योंकि उनके वचन, क्योंकि उनके जो वस्त्र है उसे यीशु के लहू से क्या है, शुद्ध कर दिया गया और उन्हें पापों से शुद्धि मिलती है।
they belong to and no their mouths see them as a
जैसे कि प्रकाशित वाक्य पांच उसके नौ से दस, प्रकाशित वाक्य एक की पांच से छह में आप देख सकते हैं, उन्हें काटा गया और वे आत्मिक फल बनने पाते हैं।
says in the were to be offered and long time ago physical fruits were
वे झूठ, उनके मुँह में से कोई झूठ ना निकला और वे निर्दोष हैं और उनको परमेश्वर क्या है, प्रथम फल के रूप में स्वीकार करते हैं।
word fulfilled. In fruit that says we were born
मूसा के समय में हम देख सकते हैं कि आ, मूसा के समय में हम देख सकते हैं कि जो सबसे अच्छा फल था वो परमेश्वर को हमें देने की जरूरत थी।
it's referring to people fruits that belong to God who become his
लेकिन ये क्या था, उस समय क्या था, वो भौतिक फल थे।
in their mouth
लेकिन आज पूर्ति के समय में, पूर्ति के समय में हम देख सकते हैं याकूब एक के अठारह में हम जब सच्चाई के वचन से जन्मते हैं तो हम भी क्या है, प्रथम फल बनने पाते हैं।
meaning
और ये एक लाख चौवालीस हजार जन वे प्रथम फल हैं जो परमेश्वर और यीशु के हो जाते हैं और उनके मुँह में कोई झूठ नहीं होता, वे निर्दोष होते हैं, यानी कि उनके मुँह में कोई झूठ नहीं होता, उनके अंदर कोई झूठा वचन, झूठे सिद्धांत नहीं होते।
add you 4,000 did not subtract but are those who went to the kingdom of heaven, right?
हम प्रकाशित वाक्य बाईस उसके अठारह में, अठारह और उन्नीस में देख सकते हैं कि जो प्रकाशित वाक्य में बढ़ाते और घटाते हैं वे स्वर्ग के राज्य में नहीं जा सकते, बल्कि उन्हें विपत्ति मिलती है।
Then, the sealed, then what kind of
ये एक लाख चवालीस हजार जन वे हैं जो प्रकाशित वाक्य में से जोड़ते या घटाते नहीं हैं, लेकिन वे परमेश्वर के सच्चे वचन का अनुसरण करते हैं, उसे पाते हैं
then are the first fruits? Then
और वे प्रथम फल बनने पाते हैं।
able to hear the testimony
तो ये मोहरित एक लाख चवालीस हजार जन कौन है?
everyone. The word of Revelation parable.
कौन है ये लोग? तो ये वे लोग हैं जो नया गीत गा सकते हैं।
Word doesn't
वे सिय्योन पर्वत पर है और ये नए फल, प्रथम फल हैं।
no one knew.
ये प्रथम फल हैं।
So it's possible.
अगर मैं नहीं जानता हूँ कि ये नया गीत क्या है, ये सिय्योन पर्वत क्या है, तो हम वे लोग हैं जिन्होंने प्रकाशित वाक्य के बारे में कभी जाना ही नहीं।
However, word fulfilled no longer lies.
प्रकाशित वाक्य क्या है? एक रहस्य है और ये आलंकारिक चीजों में छुपी हुई है।
Why? Revelation has appeared.
जब तक इसकी पूर्ति नहीं हुई थी कोई भी नहीं जानता था।
To it, you can't
इसीलिए हम क्या है, उसमें से बढ़ाते घटाते थे, है ना? लेकिन जब वचन पूरा होता है, क्योंकि वास्तविकता प्रकट हो चुकी है, अब जो है आप झूठ नहीं बोल सकते, हम झूठ नहीं बोल सकते।
don't add or subtract. Be the believers who enter the kingdom of heaven.
क्यों? क्योंकि जब प्रकाशित वाक्य का वचन अब क्योंकि प्रकट हो गया है, अगर आप उसमें से बढ़ाएँगे या घटाएँगे तो आप स्वर्ग के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकते हैं।
The dear is testimony Revelation. Testify congregation members
लेकिन अगर आप बढ़ाएँगे, घटाएँगे नहीं और क्या है, जैसा वचन है उसी प्रकार उसका अनुसरण करेंगे तो हम भी स्वर्ग के राज्य में प्रवेश कर सकते हैं।
how so that you can who can guide many members to the kingdom.
तो जितने भी पादरे हैं, जितने भी सदस्य हैं, कृपया इस गवाही को आप एक्सेप्ट करें, इस गवाही को आप जाने, जांचे, स्वीकार करें और अपने सदस्यों को भी सिखाने पाए, ताकि हम भी सब उस स्वर्ग के राज्य के बारे में और जान सकें और एक साथ प्रवेश कर सकें।
Read verse
Chapter 14, verse
आप भी ऐसे पादरी बन सकते हैं जो बहुत लोगों को स्वर्ग के राज्य में आ, उनका नेतृत्व कर सकते हैं।
Then he had those who live on the earth, to every nation,
तो चलिए इस अनंत काल के जो वचन है उसके बारे में देखते हैं। तो चलिए छह से आठ पढ़ते हैं।
fear God and give power of his
प्रकाशित वाक्य चौदह छह से आठ। फिर मैंने एक और स्वर्गदूत को आकाश के बीच में उड़ते हुए देखा, जिसके पास पृथ्वी पर के रहने वालों की हर एक जाति, कुल, भाषा और लोगों को सुनाने के लिए सनातन सुसमाचार था। और उसने बड़े शब्द से कहा, परमेश्वर से डरो और उसकी महिमा करो, क्योंकि उसके न्याय करने का समय आ पहुँचा है, और उसकी आराधना करो जिसने स्वर्ग और पृथ्वी और समुद्र और जल के सोते बनाए।
Amen.
फिर इसके बाद एक और दूसरा स्वर्गदूत यह कहता हुआ आया, गिर पड़ा वह बड़ा बाबेल, गिर पड़ा जिसने अपने व्यभिचार की कोप में मदिरा सारी जातियों को पिलाई है।
well that has the eternal gospel language. Then what is the eternal gospel? The word gospel testifies of the promise
आमीन। तो आपने अच्छा पढ़ा। तो हम देखते हैं और एक स्वर्गदूत है जिसके पास सनातन सुसमाचार है, अनंत काल का सुसमाचार है, जो वो सभी जाति, भाषा, कुल लोगों को सुनाता है।
of Revelation fulfillment. The fulfillment of the
अब ये अनंत काल का सनातन सुसमाचार है क्या?
that
सुसमाचार यानी कि सुसमाचार का मतलब है कि जो भविष्यवाणी है उसकी पूर्ति की गवाही देना है ना।
to testify to
ये सनातन सुसमाचार वो है जो प्रकाशित वाक्य के पूर्ति के बारे में सुसमाचार है।
one verse. Children tell it to their children and to the next generation.
प्रकाशित वाक्य के भविष्यवाणियों की जो पूर्ति है वो सनातन सुसमाचार है, अनंत काल सुसमाचार है। जब वास्तविकता बताई जाती है वो अनंत काल का सुसमाचार है।
That's why Testament is
और ये किन को बताया जाता है?
years.
ये योएल एक उसके तीन से चार में हम देख सकते हैं कि तुम अपने वंशज को बताओ, वे अपने वंशज को बचाएँ।
In the New Testament, the New Covenant, else then when Revelation fulfills, becomes
तो इस प्रकार जो है युगानुयुग ये वचन जो है चलता रहता है। उसी प्रकार आप देख सकते हैं कि 2000 साल पहले जो भविष्यवाणी पूरी हुई, आज 2000 साल तक चली आ रही है।
14 as a new
उसी प्रकार आज प्रकाशित वाक्य का जो वचन है वो पूरा हो चुका है, इसके बाद कुछ भी नहीं बचा। और जब प्रकाशित वाक्य पूरा होता है तो ये अनंत काल का सुसमाचार बन जाता है।
and the sealed Thousand who learned from the
प्रकाशित वाक्य चौदह उसके तीन में जो अनंत काल का सुसमाचार है, उसे नया गीत कहा गया। और ये नया गीत कौन, इसकी गवाही कौन देता है?
fulfillment of Revelation be testified to.
वो वाचा के पादरी है जो सारी चीज़ें देखते और सुनते हैं और वे एक लाख चवालीस हज़ार है जो उस वाचा के पादरी उस सिय्योन पर्वत से सीखते हैं।
Who saw
केवल वे हैं जो इस नए गीत को गा सकते हैं।
testifies all things to the churches.
तो प्रकाशित वाक्य का जो पूर्ति है, उसके बारे में गवाही कहाँ दी जाएगी?
Matthew chapter
हर जाति, कुल, भाषा और लोगों को, यानी कि पूरी दुनिया में जितने भी चर्च हैं, उनको ये गवाही दी जाएगी।
the kingdom things that have been
इसीलिए जो वाचा के पादरी है, जिन्होंने प्रकाशित वाक्य के बारे में सारी चीज़ें देखी और सुनी, उन्हें प्रकाशित वाक्य बाईस की सोलह में कहा गया कि तुम पूरे दुनिया के जो कलीसियाएँ हैं, उनको जाके गवाही दो।
also says
इसीलिए प्रकाशित वाक्य चौबीस के चौदह में लिखा गया है कि जो राज्य का जो सुसमाचार है, वो पूरी दुनिया में सुनाया जाएगा और फिर अंत आएगा।
God. The recipients to receive judgment after the 42 months
ये वही स्वर्गदूत है जो कहता है कि परमेश्वर का भय मानो और वो, क्योंकि वो न्याय का समय आ गया है।
destroy the
और हमसे कहा गया कि परमेश्वर की महिमा करो, आराधना करो।
also God is
अब ये लोग कौन हैं जिन्हें न्याय मिलता है?
worship God
और ये परमेश्वर का जो स्थान है वो कौन सा है? ये निर्णय तब आता है, ये न्याय तब आता है जब प्रकाशित वाक्य अठारह के बाद जो बयालीस महीने का कार्य, बयालीस महीने का जो विनाश का कार्य पूरा हो जाता है, उसके बाद विनाश का कार्य होता है।
take a look at this next
और ये जगह जहाँ सभी लोग आते हैं और परमेश्वर की आराधना करते हैं, वो साक्षी के तंबू का मंदिर है, जिसके बारे में प्रकाशित वाक्य पंद्रह में हम सीखेंगे, जो परमेश्वर के मंदिर, साक्षी के तंबू के मंदिर के बारे में बताता है।
says reality chapter 17 organization of the prostitute and the beast she rides that has seven heads and ten horns.
और एक स्वर्गदूत प्रकट होता है और वो कहता है कि जो बाबुल है वो गिर जाएगा।
Prostitute they do.
बाबुल के बारे में हम प्रकाशित वाक्य सत्रह उसके पाँच से सात में हम देख सकते हैं।
Maddening wine of adultery.
ये एक वैश्या का संगठन है और वो पशु का संगठन है जिसके सात सिर और दस सींग हैं।
See a relationship deceived by Satan.
और इसकी वास्तविकता है वो वैश्या और वो संगठन।
Wine of
बाबुल की वास्तविकता है वो वैश्या और वो संगठन।
but false lies that see
उन्होंने क्या किया? उन्होंने पूरी दुनिया को, पूरे जो चर्चेस हैं उनको क्या है, मदिरा की व्यभिचार की मदिरा पिला दी।
to those
हम देख सकते हैं कि लोगों ने क्या है, व्यभिचार की मदिरा पी ली और वे भ्रष्ट हो गए हैं
teachings, false doctrines,
और वे क्या हैं, वे सभी मतवाले हो गए हैं।
vines,
उन्होंने क्या किया? उन्होंने झूठे वचन का अनुसरण किया और उनकी गवाही दी,
deadly and if you eat of this,
झूठे वचन का प्रचार किया है ना। तो ये जो व्यभिचार की मदिरा है, ये परमेश्वर का वचन नहीं है, ये क्या है, झूठे सिद्धांत है, टिप्पणियाँ हैं और लोगों के क्या है, लोगों के वचन है।
reality that's why this of adultery was fed
ये क्या है, आप व्यवस्था विवरण बत्तीस में जाओ तो ये इन्हें क्या है, इन्हें नाग का जो सांप का जो विष है वो कहा गया है, अजगर का विष कहा गया है।
on crumbs judgment. Judgment. With the maddening Wine of adultery judges them.
और ये कड़वे हैं। और ये जो व्यभिचार की मदिरा है, ये पूरी जातियों, पूरी दुनिया को क्या है, पढ़ाया गया, दिया गया।
Throughout seven in detail when we go over those chapters.
और ये बाबुल जो है, इसका न्याय होता है। इसका न्याय क्यों होता है? क्योंकि उन्होंने उस तंबू के मंदिर को नष्ट कर दिया और इसीलिए क्योंकि उन्होंने सभी लोगों को
We can 9 to 11.
Revelation
व्यभिचार की मदिरा पिलाई, इसीलिए उनका न्याय होता है। उसके बारे में हम प्रकाशित वाक्य सत्रह और अठारह में देखेंगे।
If anyone worships the beast and his image, and receives his mark on the forehead or on the hand,
तो ये न्याय क्या है जो उन लोगों को मिलता है जिन्होंने पशु का चिन्ह पाया?
wine of God's
तो चलिए प्रकाशित वाक्य चौदह नौ से ग्यारह पढ़ते हैं। फिर इनके बाद एक तीसरा स्वर्गदूत बड़े शब्द से यह कहता हुआ आया, जो कोई उस पशु और उसकी मूर्ति की पूजा करे और अपने माथे या अपने हाथ पर उसकी छाप ले, तो वह परमेश्वर के प्रकोप की मदिरा जो बिना मिलावट के उसके क्रोध के कटोरे में डाली गई है, पिएगा और पवित्र स्वर्गदूतों के सामने और मेमने के सामने आग और गंधक की पीड़ा में पड़ेगा।
What the third angel says. It is about the judgment
और उनकी पीड़ा का धुआँ युगानुयुग उठता रहेगा। और जो उस पशु और उसकी मूर्ति की पूजा करते हैं और जो उसके नाम की छाप लेते हैं, उनको दिन रात चैन ना मिलेगा।
and those who were marked. The beast here is referring to the destroyers that devoured God's tabernacle.
आमीन। तो ये तीसरे स्वर्गदूत ने ऐसा कहा। ये उन लोगों के बारे में है जिनको पशु का चिन्ह मिला, उनका न्याय है, है ना।
Destroyers raised. Who are those who worship the beast and
तो पशु, उसका चिन्ह और पशु उसकी मूर्ति और उनके माथे पर और उनके हाथ पर ईश पशु का छाप।
they heaven in Revelation chapter. They didn't accept God's word, nor did they worship
तो ये पशु क्या है? पशु वो शैतान है और मूर्ति क्या है? वे मूर्ति वो झूठे पादरी हैं।
We result
और अब लोग कौन है जो उसके माथे, जो उसका जो चिन्ह है अपने माथे या हाथ पर लेते हैं?
of the wine of God's
ये वे लोग हैं प्रकाशित वाक्य तेरह में जिनको पशु का चिन्ह मिला।
filled with
उन्होंने परमेश्वर की आराधना नहीं की, परमेश्वर को महिमा नहीं दी, वे परमेश्वर के नहीं हैं, लेकिन वे शैतान के झूठे पादरियों के साथ एक हो गए।
they were tormented
इसीलिए उनको ये न्याय मिलता है।
forever and ever. In Revelation
ये कहा गया है कि उन्हें क्या है, परमेश्वर के कोप का जो
recorded during the second. This is a
दाखरस है वे वे पिएँगे और वे लोग न्याय पाएँगे और वे उस गंधक की पीड़ा में पड़ेंगे
that in 20 verse we can see their beast or his image and did not
और वे युगानुयुग क्या है, युगानुयुग तड़पेंगे।
become one with the souls of the martyrs and
और हम प्रकाशित क्या 21 के आठ में देख सकते हैं, उस दूसरी मृत्यु के बारे में हम देख सकते हैं, है ना।
kingdom for a thousand years.
ये वो जगह है।
The second
और प्रकाशित वाक्य बीस उसके चार से पाँच में हम देख सकते हैं कि वे लोग हैं जिन्होंने पशु का चिन्ह नहीं पाया और उन मूर्तियों की पूजा नहीं की।
Revelation 1 to 5
वे उन शहीदों की आत्माओं के साथ एक होते हैं और वे प्रथम पुनरुत्थान में प्रवेश करते हैं।
on their forehead
वे परमेश्वर के याजक होते हैं, यीशु मसीह के याजक होते हैं और वो यीशु मसीह के साथ एक हजार वर्ष तक राज्य करते हैं।
and ever. We can't be those who receive worship
और मृत्यु का कोई भी असर उन पर नहीं होता है।
those who worship God And accept God's word.
और वे वे लोग हैं जिन पर परमेश्वर और यीशु का मुहर होता है और वे परमेश्वर और यीशु के साथ युगानुयुग राज्य करते हैं।
We to be
हमें आज वे लोग नहीं होने हैं जिनको पशु का चिन्ह मिलता है, लेकिन हमें वे लोग बनने चाहिए जो परमेश्वर की आराधना करते हैं और परमेश्वर के वचन का अनुसरण करते हैं और सच्चे विश्वासी बनते हैं।
fighting and overcoming time of and those who are to the mount
और हमें क्या है, वे लोग होने की ज़रूरत है जो धीरज के साथ अपने विश्वास को रखते हैं।
holy place
जब हम धीरज की बात कर रहे हैं, धीरज की बात यह है जब क्या है, जब तक उद्धार का समय नहीं आता तब तक हमें उस पशु से लड़ने की ज़रूरत है और जिनका विश्वास परमेश्वर और यीशु पर है और जो उस पहाड़ पर भाग जाते हैं, है ना, जब उस पवित्र नगर में वो घृणित पशु, घृणित वस्तु प्रवेश करता है तो वे लोग उस पहाड़ पर भाग जाते हैं।
are recorded in the book of as chapter 3 are those who worship and as Revelation verse 14 who are called and faithful overcame
और वे वे लोग हैं जो श्वेत वस्त्र पहनते हैं और जिनके नाम जीवन की पुस्तक में लिखे हैं।
came
और वे वे लोग हैं जो परमेश्वर के मंदिर में उस वेदी के सामने आराधना करते हैं और परमेश्वर की आराधना करते हैं।
over the beast and his image.
और प्रकाशित वाक्य सत्रह के चौदह में हम देख सकते हैं कि वे वे लोग हैं जो विश्वास योग्य और भरोसेमंद सेवक कहे गए हैं, जो जय पाते हैं, है ना।
Also word of truth being hard 4,000 who kept their
और प्रकाशित वाक्य पंद्रह के दो में हम देख सकते हैं वे वे लोग हैं जो पशु और उसके मूर्ति और उसके चिन्ह पर जय पाते हैं
and then how does
और वे परमेश्वर के सिंहासन के सामने एकत्रित होते हैं। और वे वे लोग हैं जो एक लाख चवालीस हजार जन हैं जो परमेश्वर के बीच से जन्मे हैं, जिन्होंने अपने धीरज को बनाए रखा, अपने विश्वास को बनाए रखा। आज हमें भी सच्चे विश्वासी के माध्यम से अपने विश्वास को बनाए रखना है।
Write, Blessed are
तो ये जो गेहूँ है, इनकी कटाई कैसी होती है? तो चलिए तेरह से हम सोलह पढ़ते हैं।
for their deeds will follow.
प्रकाशित वाक्य चौदह, तेरह से सोलह।
And there before me was a white
और मैंने स्वर्ग से यह शब्द सुना, लिख, जो मृतक प्रभु में मरते हैं वे अब से धन्य हैं।
on his head.
आत्मा कहता है हाँ, क्योंकि वे अपने परिश्रमों से विश्राम पाएँगे और उनके कार्य उनके साथ हो लेते हैं।
Then another angel came out of the temple.
मैंने दृष्टि की और देखो एक उजला बादल है और उस बादल पर मनुष्य के पुत्र सदृश कोई बैठा है, जिसके सिर पर सोने का मुकुट है और हाथ में उत्तम हंसुआ है। फिर एक और स्वर्गदूत ने मंदिर में से निकलकर उससे जो बादल पर बैठा था बड़े शब्द से पुकार कर कहा, अपना हंसुआ लगाकर लवनी कर, क्योंकि लवने का समय आ पहुँचा है, इसलिए कि पृथ्वी की खेती पक चुकी है।
very well. I will bless
अतः जो बादल पर बैठा था उसने पृथ्वी पर अपना हंसुआ लगाया और पृथ्वी की लवनी की गई।
it says they will rest from their labor.
आमीन। तो आपने अच्छा पढ़ा।
It says from now on, which means
तो अब से मैं तेरह के बारे में बताऊँगा। प्रकाशित वाक्य चौदह का तेरह।
then start
हम देख सकते हैं कि अब से जो प्रभु में मरते हैं वे अब धन्य हैं, क्योंकि वे अपने परिश्रमों से विश्राम पाएँगे।
it is two months of destruction. This period of destruction, where the people betrayed and received destruction, we can there are those
तो कहा गया है कि अब से, है ना, यानी कि अब से, इसका मतलब क्या है, शुरुआत से।
and they.
They will receive
इस बयालीस महीने के विनाश के समय में जब चुने हुए लोगों ने अपने आप को शैतान के साथ कर दिया, लेकिन उस समय कई लोग थे जो प्रभु में मरे, हैं ना?
How can it be a blessing? Then what sin?
तो जो प्रभु में मरे वे लोग धन्य हैं।
Dies and
अब ये धन्य कैसे हो सकते हैं? ये तो मर गए हैं ना, तो ये धन्य कैसे हो सकते हैं? ये जो मर गया है, ये वे भौतिक रूप में नहीं मरे हैं।
in verse 15. Who refuse to worship
जो मर गए हैं वे क्या है? उनके पाप मर गए हैं, उनके पाप मर गए हैं और उनमें धार्मिकता जीवित होती है। प्रकाशित वाक्य तेरह के पंद्रह में आप देखो कि जो लोग उस पशु की मूर्ति की पूजा ना करें तो उन्हें मार दिया जाएगा, है ना?
if you fear the image of dies and sin.
तो ये भौतिक मृत्यु नहीं है।
However,
उस समय अगर कोई पशु से डरे और उसकी मूर्ति की पूजा करे तो उनकी जो धार्मिकता है वो मर जाती है और पाप पाप जो है वो जीता है उनमें।
faith, do not worship the beast, die.
लेकिन अगर आप उस समय अपने विश्वास को बनाए रखते हैं और धीरज रखते हैं और पशु और उसके मूर्ति की पूजा नहीं करते हैं तो उनके पाप मर जाते हैं और उनकी धार्मिकता जीवित रहती है।
Example, 2,000 years killed the thoughts of flesh and sin.
तो इसका एक उदाहरण हम देखते हैं।
Himself
2000 साल पहले प्रेरित पौलुस ने क्या कहा?
for the purpose
प्रेरित पौलुस ने भी अपने जो देह के, अपने शरीर के जो सोच है उनको मार दिया और वो कहते थे कि मैं रोज मरता हूँ, है ना?
that who dies
मैं रोज अपने आप को मारता हूँ ताकि मैं परमेश्वर के कार्य को पूरा कर सकूँ।
reign. Then for this, God's new kingdom,
वह उस प्रकार के व्यक्ति है जो परमेश्वर में मरता है।
for this the word,
आज वो युग है जब परमेश्वर राज्य करते हैं।
that's why today at the time
तो इस नए राज्य ने लोगों की स्थापना करने के लिए
is being created,
परमेश्वर के इस प्रकाशित वाक्य के पूर्ति की होनी, पूर्ति होनी जरूरी है।
live
तो आज प्रकाशित वाक्य की जब पूर्ति होती है, जब परमेश्वर का राज्य बनने पाता है, हमें परमेश्वर के हिसाब से, परमेश्वर के राज्य के हिसाब से बनने की जरूरत है, उनके कार्य करने की जरूरत है।
comes
तो वो व्यक्ति जो अपने आप को परमेश्वर के कार्य में सौंपता है, वह वह व्यक्ति है जो प्रभु में मरता है, लेकिन उसे क्या है?
John chapter 11, me, even
आशीष मिलता है। और ये आशीष क्या है?
whoever lives, believes in me,
ये अनंत जीवन का आशीष है। और यूहन्ना ग्यारह उसके पच्चीस से छब्बीस में देख सकते हैं यीशु मसीह ने क्या कहा? जो कोई मुझ में विश्वास करता है वो जिएगा, चाहे वो मर भी जाए, और जो मुझ जो मुझ पर विश्वास करता है वो कभी ना आ, मरेगा।
the God and will enter
ये सारे वचन आज पूरे होते हैं। वे लोग एक नए राज्य, नए लोगों की स्थापना करते हैं जहाँ परमेश्वर आकर बसेरा करते हैं और वे उस सबत के उस विश्राम में प्रवेश करते हैं।
of God, right?
इसीलिए आज हमें वे लोग बनने की जरूरत है जो प्रभु में मरे,
What is God? We look at verse 14 to 16, we
यानी कि हमें परमेश्वर के कार्य करने की जरूरत है।
ripe
क्या है परमेश्वर का कार्य? ये कटनी है, लवनी।
like a son of man seated on the
तो चौदह से सोलह जब हम पढ़ते हैं तो हम देख सकते हैं कि एक हसुआ लिया गया और लवनी की गई, कटनी की गई।
of Jesus.
तो एक मनुष्य के पुत्र समान कोई था जो एक एक क्या है, एक हसुआ लिए हुए था।
Cloud is being governed over symbolized
ये यीशु का एक रूप है, है ना?
angel leading.
यीशु का एक रूप है। एक बादल पर बैठा, बादल पर बैठना, इसका मतलब क्या है?
There is in the temple sickle.
बादलों पर बैठना यानी कि जो यीशु है वे बादलों पर, यानी कि बहुत सारे जो स्वर्गदूत है, क्योंकि बादल का मतलब है स्वर्गदूत, बादल का मतलब है आत्मा।
We can as an angel known the
तो यीशु बहुत सारे आत्माओं का नेतृत्व करता है और उन्हें कहता है कि लवनी करो।
then. Now there will
और हम देख सकते हैं कि एक स्वर्गदूत है, वो क्या है, एक बड़ा हसुआ लेता है और लवनी करता है।
harvest begin. We will take a look at the start and end to this.
तो अब लवनी के बारे में, उस कटनी के बारे में देखते हैं। कटनी की शुरुआत कैसे होती है और कटनी होती कैसे है। तो आज शुरू से लेकर अंत तक हम देखेंगे।
Physical is
ये कटनी का समय है, है ना?
through Solomon, the king of Israel, worshipping of Gentile
कटनी की जो सारी प्रक्रिया है वो आज हम देखेंगे।
event in Hosea chapter 6
लगभग 2600 साल पहले भौतिक इज़राइल ने परमेश्वर के साथ एक वाचा बांधी,
broke brought an end to physical Israel.
लेकिन सुलेमान के माध्यम से जो इज़राइल का राजा था उन्होंने क्या है, अन्य जातियों की पूजा करनी शुरू कर दी।
A new the offspring of
जैसे कि होशे छह के साथ में हम देख सकते हैं कि आदम की नाई उन्होंने भी क्या है, वाचा तोड़ दी।
Israel and Judah
तो परमेश्वर ने भौतिक इज़राइल का अंत कर दिया और उन्होंने कहा कि एक वे नई रचना बनाएँगे, नया कार्य करेंगे।
fulfilled 2,600 at Jesus
और उन्होंने कहा यिर्मयाह इकतीस के सत्ताईस में कि वे एक ही खेत में दो प्रकार के बीज बोएँगे, एक मनुष्य का और एक पशु का।
as a son of man field. Time, the enemy, the
और ये सारी चीजें पहले आगमन में यीशु मसीह के समय पूरी हुई। 2000 साल पहले यीशु मसीह जो मनुष्य के पुत्र थे, उन्होंने क्या किया?
time,
उन्होंने अच्छा बीज बोया, अपने खेत में अच्छा बीज बोया।
seeds should be was told to wait harvest.
उसी समय जो पशु है, जो शत्रु है, उसने क्या है, उसने जंगली बीज भी उसी खेत में बो दिए।
When it's a time of and the wheat will be gathered barn.
जो पशु का बीज है वो उस खेत में बोए गए।
Why can the be pulled out?
उस समय क्या है, वो गेहूँ और जंगली पौधों का बंटवारा नहीं हुआ, उन्हें नहीं निकाला गया है ना।
Because when the logic
लेकिन कहा गया कि कटनी के समय में, अंत के समय में, कटनी के समय में, अंत के समय में जो जंगली हैं उन्हें बाँध दिया जाएगा और खेत में रखा जाएगा, लेकिन जो गेहूँ है, गेहूँ को काट कर खत्ते में ले जाया जाएगा।
wheat, you can't discern the one in the wheat. When they are young, discern.
गेहूँ और जो गेहूँ और जो जंगली पौधा है उन्हें क्यों नहीं निकाला गया?
Further, the root is mixed
उन्हें पहले क्यों नहीं निकाला गया? क्योंकि जब वे छोटे हैं तो आप नहीं देख सकते हैं, है ना? आप बीच में देखो, जो बीच वाला है वो जंगली पौधा है।
the farmer seeds at the time of
जब वे छोटे होते हैं, जब उनके अंकुर निकलते हैं, आप नहीं देख सकते हैं कि कौन सा गेहूँ है और कौन सा गेहूँ है, कौन सा गेहूँ है, कौन सा जंगली पौधा है।
wheat clearly be different.
अगर आप जंगली पौधा निकालना चाहोगे तो आप गेहूँ को भी निकाल दोगे।
Can you see it? Of wheat. Using this logic,
इसीलिए जो किसान है वो क्या है, कटनी के समय तक इंतजार करता है, क्योंकि कटनी के समय में ये जो गेहूँ है और जंगली पौधा है, आप इसे साफ-साफ देख सकते हैं।
both, then how see that the sons of the kingdom
आप देखो, गेहूँ और जंगली पौधा आप इसका, इन दोनों को देख सकते हैं, है ना?
are the Here is the field the seed is planted. The world of Jesus, and it's Jesus is at, which is Jesus' church.
उसी प्रकार उसी प्रकार ये कटनी जो है आत्मिक कटनी है। आज जो गेहूँ है वे परमेश्वर के संतान हैं और जो जंगली पौधे हैं, जंगली बीज है, वे शैतान के संतान हैं।
Doesn't only have those who will go to the kingdom of
और ये खेत कहाँ कहाँ बोया गया?
sons of the kingdom
और ये बीज कहाँ बोया गया? ये यीशु का खेत है।
who will
यीशु का खेत क्या है? कलीसिया आज धार्मिक जो दुनिया है, आज पूरे दुनिया की जो कलीसिया है, यानी कि आज पूरी दुनिया की कलीसिया में यीशु के बीज हैं, लेकिन शैतान के भी बीज हैं।
that time which is the end of age. At the time and take the
आज पूरे दुनिया के जितने भी कलीसियाएँ हैं, वहाँ सब ऐसे नहीं है जो स्वर्ग जाएँगे, वहाँ शैतान के भी संतान हैं।
we have to
उनका बंटवारा कब होगा? अंत के समय में, कटनी के समय में।
sons of the evil one are not harvested.
जब कटनी का समय आता है, जब तब जो स्वर्गदूत हैं वे आते हैं और कटनी करते हैं और इनका बंटवारा करते हैं।
This then
जो परमेश्वर के संतान हैं वे खत्ते में जाते हैं, उस खलिहान में जाते हैं।
spirit.
लेकिन जो शैतान के संतान हैं उनकी कटाई नहीं होती है और वे जला दिए जाते हैं।
Spirit sickle to harvest?
ये बाइबल का वादा है।
No, right? This
तो ये कटनी या लवनी होती कैसे है?
symbolizing a
हम देखते हैं कि जो स्वर्गदूत है वो आत्मा है।
it's God's word. In Ephesians 6 verse 17,
तो ये जो स्वर्गदूत है ये क्या है? एक भौतिक हसुआ लेगा? नहीं, ये भौतिक हसुआ नहीं है।
4,
ये जो तेज हसुआ है, ये उत्तम हसुआ है, ये परमेश्वर का वचन है, है ना?
will be made into plowshares and pruning hooks.
आप इफिसियों छह उसका सत्रह में देखो तो लिखा है कि परमेश्वर का वचन एक तलवार की तरह है।
Person who has
और यशायाह दो के चार में आप देख सकते हो कि लिखा है कि उस कटनी के समय में, कटनी के समय में जो तलवार है, जो ढाल है, जो तलवार है, उन्हें क्या है, हसुए में हसुए में बदल दिया जाएगा।
just like through a person, place through a the sickle has is a
यानी कि ये जो हसुआ है ये क्या है, एक व्यक्ति है जिसके पास परमेश्वर का वचन है। 2000 साल पहले ये जो बीज है एक व्यक्ति द्वारा बोया गया।
testify
उसी प्रकार कटनी के समय में जब कटनी होती है तो एक व्यक्ति ये कटाई करता है।
members through the seed
जो हसुआ है वो परमेश्वर का वचन है और एक व्यक्ति है जिसके पास ये परमेश्वर का वचन है। तो कटनी के समय में परमेश्वर के वचन की गवाही होती है और जो लोग उसे सुनते हैं उससे वो क्या है, उस बीज से वो जन्म ले सकते हैं।
and are harvested. Take place.
जो उस वचन को ग्रहण करते हैं, है ना, जो पूर्ति के वचन को ग्रहण करते हैं, वे लोग गेहूँ की वास्तविकता बन सकते हैं और उनकी कटाई हो सकती है।
It is to follow 24 41.
अभी कटाई होती कैसे है?
One will be taken and the other
कटाई होती ऐसे है कि वे जो गेहूँ से हैं वे परमेश्वर के वचन के पीछे हो लेते हैं।
two women are
आप मत्ती चौबीस उसके चालीस से इकतालीस में देख सकते हैं कि एक जो है ले लिए जाएँगे और एक को छोड़ दिया जाएगा। दो स्त्रियाँ चक्की पीस रही होंगी, एक को क्या है ले लिया जाएगा, एक को छोड़ दिया जाएगा।
or a
और ये स्त्रियाँ क्या है? ये स्त्रियाँ चरवाहा है, पादरी हैं।
aren't harvested, then they are a weed receive judgment.
तो कटनी के समय में चाहे वो चाहे वो पादरी हो, चाहे वे सदस्य हो, सभी को कटाई में भाग लेने की ज़रूरत है।
Test
अगर हम कटाई में भाग नहीं लेते, हमारी कटनी नहीं होती है तो हमारा न्याय होता है।
go there
और कटनी यानी कि उस गवाही के वचन के पीछे हो लेना, ताकि हम उस खत्ती में जा सकें, ताकि हम यीशु के खलिहान में जा सकें।
will be the place where the first fruit Zion.
वह वह जगह है जहाँ वो फल लाए जाते हैं, वो गेहूँ लाए जाते हैं।
Right? Is that
और ये जो फल, ये गेहूँ कहाँ लाए जाते हैं?
in Revelation 15.
सिय्योन पर्वत पर। और परमेश्वर का सिंहासन कहाँ है? वहाँ। गेहूँ वहाँ है, जो प्रथम फल वहाँ है जहाँ ये खत्ता है, जो सिय्योन पर्वत है।
Why at Mount 40 reality, temple, the tabernacle,
इसीलिए प्रकाशित वाक्य चौदह में हम देख सकते हैं, प्रकाशित वाक्य सात में हम देख सकते हैं कि सिय्योन पर्वत में बारह गोत्र हैं और उसकी वास्तविकता है साक्षी के तंबू का मंदिर।
tabernacle, that they are
इसीलिए जो लोग वचन, सच्चे वचन का अनुसरण करते हैं, वे साक्षी के तंबू के मंदिर में आते हैं और ये उस बात का सबूत है कि वे परमेश्वर के बीच से जन्मे हैं और वे गेहूँ हैं, क्योंकि वे खत्ते में आते हैं।
kingdom of harvest and revelation. There has to be a reality of sealing song and the work of
तो आज अभी प्रकाशित वाक्य के पूर्ति का समय है, कटनी का, लवनी का समय है।
what kind of
यानी कि इस समय उस नए गीत से लोगों को मुहरित होने की ज़रूरत है और कटनी होने की ज़रूरत है, है ना?
temple, the tabernacle, Zion Mission Center.
तो ये किस जगह के, किस आ, किस तरह के जगह में होता है? आज शिनचन जी यीशु की कलीसिया साक्षी के तंबू का मंदिर, यहाँ सिय्योन मिशन केंद्र जो है, इसके द्वारा कटनी होती है।
This place, place where
पूरी दुनिया में सिर्फ़ ये ही एक शैक्षणिक संगठन है जो बाइबल पर आधारित है।
then through the course of the
यहाँ वो नया गीत गाया जाता है, यहाँ से वो नया गीत निकलता है।
elementary, they are harvested.
और इस कोर्स के माध्यम से एलिमेंट्री, इंटरमीडिएट, एडवांस,
When listening to the word at Zion Christian
शुरुआती, मध्यवर्ती और उच्च स्तर, इन सभी कोर्सेज को पूरा करके लोग उस मंदिर में प्रवेश कर सकते हैं।
course is free. Just like it says to give the
और इस सिय्योन पर्वत में, इस सिय्योन मिशन केंद्र में पढ़ने के लिए आपको कितना पैसा देना पड़ेगा? ये मुफ़्त है, ये सेहतमंद है।
are being
जैसे कि यीशु ने कहा प्रकाशित वाक्य बाईस के सत्र में, जो प्यासा है उसे ये जीवन का जल सेहत में दिया जाएगा।
Christian Mission Center publicity video.
और यही वचन आज पूरा होता है।
Many people hearing these words of truth.
तो इस सिय्योन मिशन केंद्र से हम देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग जो हैं इस सच्चाई के वचन को पढ़ रहे हैं और वे कटनी में भाग ले रहे हैं। 2019 में एक लाख तीन हजार सात सौ चौसठ लोगों का ग्रेजुएशन हुआ और ये पूरी दुनिया में इसका प्रचार किया गया।
The graduate people was This was the
ये सिय्योन मिशन केंद्र के ग्रेजुएट्स हैं जो कि शिनचन जी यीशु की कलीसिया साक्षी के तंबू का मंदिर के हैं, जो 112 अलग-अलग देशों से आए थे।
Shincheonji Church, the Temple of the Tabernacle
एक संगठन, एक जगह जहाँ एक साल में एक लाख लोगों का ग्रेजुएशन होता है।
What kind of
ये किस तरह का जगह है जहाँ पूरी दुनिया से लोग बाइबल सीखने आते हैं?
learn the Bible?
ये जायन सिय्योन मिशन केंद्र किस तरह का जगह है?
सिय्योन मिशन केंद्र पूरी दुनिया में सिर्फ़ ऐसी एक संगठन है जो बाइबल पर पूरी तरह से आधारित है।
Following
यीशु के वचन का अनुसरण करते हुए जिन्होंने सेंत में वचन देने को कहा तो आज भी हम जो सिय्योन मिशन केंद्र में जो वचन देते हैं वो बिल्कुल मुफ़्त सेंत में देते हैं।
the curriculum covers moral instruction,
यहाँ हमें इतिहास, नैतिक शिक्षा, भविष्यवाणी और पूर्ति सिखाई जाती है और इसे तीन भागों में बांटा गया है, जो कि है
advanced courses.
प्राथमिक, मध्यवर्ती और उच्च स्तर।
Course is a process of learning through the Bible.
प्राथमिक में आप बाइबल के जो दृष्टांत हैं और जो स्वर्ग के राज्य के रहस्य उनके बारे में जानते हैं और यीशु ने जिन स्वर्ग के राज्य के रहस्यों के बारे में बताया। और मध्यवर्ती में आप पुरानी नियम और नए नियम के जो भविष्यवाणी है उनके पूर्ति के बारे में जानते हैं और अध्याय अध्याय, हर एक अध्याय को आप अच्छे से पढ़ते हैं और उच्च स्तर में आप प्रकाशित वाक्य के जो भविष्यवाणी है और उस पूर्ति के बारे में, पूरे पुस्तक के बारे में अच्छे से जानते हैं।
Through the Old and the prophecies fulfilled.
इस कॉन्टैक्ट फ्री युग में, कोरोना वायरस के समय में भी आप देख सकते हैं कि सिय्योन मिशन केंद्र के जो ऑनलाइन क्लास है उसमें सभी लोग भरे हुए हैं और लेसन्स जो है बाइबल के हिसाब से पढ़ाई जाती हैं और सभी चीज़ें स्पष्ट हैं और सभी चीज़ें बाइबल पर आधारित हैं और यहाँ बहुत हम आप आनंद भी ले सकते हैं।
Coronavirus Lessons are taught lessons
आप बिना कोविड की चिंता किए हमारे साथ जुड़ सकते हैं।
Join
आप बाइबल को अच्छे से पढ़ सकते हैं और आनंद ले सकते हैं।
the door.
सिय्योन मिशन केंद्र के जो द्वार हैं वे सभी के लिए खुले हैं।
The video evidence harvest is taking according to the Bible at the time at the time of Revelation.
आपने अभी जो वीडियो देखा वो उस कटनी की वास्तविकता है जो बाइबल में लिखी है। प्रकाशित वाक्य की जब पूर्ति होती है, जो लवनी होती है, उसकी वास्तविकता आपने अभी देखा।
Not too late.
इसलिए अभी देर नहीं हुई है।
Zion
आप भी सिय्योन मिशन केंद्र में पंजीकरण कर सकते हैं और हम सभी लोग उस कटनी में भाग लें जो स्वर्ग के राज्य में जाने पाए।
Sword of Truth, the and all those who heaven, of heaven.
इसके बाद आप भी वे लोग हो सकते हैं जो इसकी, इसमें रुकावट डाल सकते हैं, है ना?
Then block this.
हम्म इसमें रुकावट भी लोग डाल सकते हैं।
Who blocks? Those
कौन रुकावट डालते हैं जिनकी कटाई नहीं होती है? वे लोग रुकावट डालते हैं।
where are they?
वे लोग उसी खेत में हैं।
The world?
वो यीशु की कलीसिया, यीशु का खेत क्या है? यीशु की कलीसिया है ना?
It says
और कहा गया है कि जो जंगली पौधे हैं उन्हें बाँध दिया जाएगा।
and who will bundle them? There bundle them.
कौन उन्हें बाँध देगा? जो उनके चरवाहे हैं वे उन्हें बाँध देंगे।
The
2000 साल पहले जो फरीसी सदूकी थे वे चरवाहे थे।
shepherd who should have Jesus,
लोगों को यीशु के पास जाना चाहिए था। फरीसी सदूकियों को लोगों के पास, लोगों को यीशु के पास लेके जाना चाहिए था। लेकिन उन्होंने क्या किया? उन्होंने लोगों का जो यीशु यीशु के पास जाना बंद कर दिया।
and others.
उन्होंने जो स्वर्ग के राज्य का जो द्वार है उनके मुँह पे बंद कर दिया। उन्होंने कहा कि अगर वे यीशु के पास जाएँगे तो वे किसी पंथ में पड़ जाएँगे, है ना, कुपंथ में पड़ जाएँगे, वे कल्ट में चले जाएँगे, ऐसा कहते हैं।
Harvested is and there
तो आज भी कई लोग कहते हैं कि उनके पास मत जाओ क्योंकि वे लोग कल्ट हैं, वे लोग ये हैं, वो हैं।
they bundle the words
बिना जाने बिना सोचे वे ऐसा कहते हैं।
those who Knowledge those shepherds are
तो बिना जाने सोचे वे अपने लोगों को ऐसा कहते हैं और अपने लोगों को बाँध देते हैं।
they are the members of the church.
और उस तरीके के जो सदस्य हैं, उस तरीके के जो लोग हैं, जो उसी खेत में पड़े रहते हैं, वो उस चीज़ का सबूत है कि वे जंगली पौधे हैं।
Harvest they are weeds. Bundled is their church.
और जहाँ वे बांधे जाते हैं, वे अपने चर्च हैं।
Result.
और उसका उसका परिणाम क्या होगा?
As the word states, judgment and into hell.
उनका न्याय होता है। और वे उस गंधक झील में नर्क में जाते हैं।
That's why
इसीलिए कटनी के समय में, कटनी के समय में हमें क्या है, उस कटाई करने वाले स्वर्गदूत की सुनने की ज़रूरत है।
it's not listen. Listen. Please remember
ये आप इसका ध्यान रखना। और इससे जो सबसे ज़रूरी चीज़ है, हम ये देख सकते हैं कि 2000 साल पहले भी कई लोग थे जिनकी कटाई हुई, जिनकी कटाई नहीं हुई।
2,000 years ago, to those the reason why these words
और ये सारी चीज़ें हमें पहले से ही दे दी गई हैं, ताकि हम दूसरे आगमन में वो गलती ना दोहराएँ।
was so never be done.
आज कटनी के समय में हम गलती ना दोहराएँ।
Starting
आज जितने भी पादरे हैं, आप लोग इस वचन को जांच सकते हैं और आप भी लोगों को ये वचन दे सकते हैं, ताकि आप भी कई लोगों को स्वर्ग के राज्य में आप बुला सकें, ताकि आप भी क्या हैं, वे बेस्ट पास्टर बन सके, जिन, जो परमेश्वर के सामने स्वीकार किए जा सके।
reveal and testify you so they tested we will take a look at who
तो चलिए देखते हैं, ये जो जंगली फल है, जंगली दागलता है, उनका न्याय कैसे होता है।
verse 17.
तो चलिए सत्रह से बीस पढ़ते हैं। फिर एक और स्वर्गदूत उस मंदिर में से निकला जो स्वर्ग में है और उसके पास भी उत्तम हसुआ था। फिर एक और स्वर्गदूत जिसे आग पर अधिकार था, वेदी में से निकला और जिसके पास उत्तम हसुआ था, उससे ऊँचे शब्द से कहा, अपना उत्तम हसुआ लगाकर पृथ्वी की दाखलता के गुच्छे काट ले, क्योंकि उसकी दाख पक चुकी है। तब उस स्वर्गदूत ने पृथ्वी पर अपना हसुआ लगाया और पृथ्वी की दाखलता का फल काटकर अपने परमेश्वर के प्रकोप के बड़े रसकुंड में डाल दिया और नगर के बाहर उस रसकुंड में दाख रौंदे गए और रसकुंड में से इतना लहू निकला कि घोड़ों के लगामों के तक पहुँचा और सौ कोस तक बह गया।
What we just read was regarding the judgment of the cluster.
तो ये जो पृथ्वी की दाखलता के जो गुच्छे हैं, इन्हें काटा गया और उन्हें परमेश्वर के प्रकोप के बड़े रसकुंड में डाल दिया गया।
Why the grapes are judged
तो आप सोच रहे होंगे कि कटनी के समय में इन गुच्छों का न्याय कैसे होता है।
13 verses 4.
आप मत्ती तेरह उसके चालीस से बयालीस में देखो कि जैसे उन गुच्छों को, उन जंगली पौधों को बाँध कर जला दिया जाता है, उसी प्रकार युग के अंत में होगा।
It says, as the weeds are pulled, isn't this time
तो ये युग का अंत नहीं है, ये कटनी का समय युग का अंत नहीं है। हाँ, आप देख सकते हैं कि सोलहवें आयत तक क्या है, कटनी होती है, लेकिन जो बच बचे रहते हैं, जो नहीं काटे जाते हैं, उनका न्याय सत्रह से बीस में होता है।
harvest takes place until are left? Reference to understand it as
तो सत्रह से बीस में हम देख सकते हैं जो जंगली पौधे हैं उनका न्याय होता है। और बिल्कुल ये मत्ती तेरह उसके चालीस से बयालीस की तरह है।
so the sharp angel that altar.
इस समय क्या है, एक स्वर्गदूत है जिसके पास उत्तम हसुआ, उत्तम हसुआ है और ये उस वेदी में से निकलता है और इसे कहा जाता है कि जो पृथ्वी के गुच्छे हैं उसे काट ले।
That's why it's not physical
ये पृथ्वी के भौतिक गुच्छे नहीं हैं, लेकिन ये क्या है, ये आलंकारिक गुच्छे हैं यानी कि, लेकिन ये आलंकारिक गुच्छे हैं, यानी कि ये चुने हुए लोग।
earth, figurative grapes Of the tabernacle that betrayed.
और ये तंबू के मंदिर के जो सदस्य हैं जिन्होंने विश्वासघात किया और उन्हें क्या है, बाहर फेंक दिया गया।
The reason why it's
बाहर यानी कि उस शैतान के संगठन में जो प्रकाशित वाक्य तेरह में है।
5 verse
और उन्हें पृथ्वी के गुच्छे इसलिए कहा गया, आप देख सकते हैं यशायाह पाँच में एक दाख की बारी थी जहाँ अच्छे बीज बोए गए, लेकिन उसमें से सिर्फ़ बुरे गुच्छे निकले, बुरे फल निकले।
only how did it 21 vine was planted, but they were
और उन्हें कैसे, उनका न्याय कैसे किया जाता है?
the Gentile.
आप देख सकते हैं कि यिर्मयाह दो के इक्कीस में भी हम देख सकते हैं कि एक अच्छी दाख की बारी बोई गई, लेकिन वे बुरे और कड़वे निकले।
That's why chapter 32 we see
इसीलिए हम व्यवस्था विवरण बत्तीस के बत्तीस में भी देख सकते हैं कि वे क्या है, वे सदोम के दाखलता से निकले हैं और अमोरा की दाखलता से निकले हैं जो कड़वे हैं, जो बुरे हैं, इसीलिए उनका न्याय किया जाता है।
clusters with who be wild grapes, clusters with they are placed in the great winepress of God's wrath and are winepress
और उन्हें उस परमेश्वर के कोप के उस बड़े रसकुंड में डाला गया और उन्हें उस नगर के बाहर उन्हें रौंदा गया।
used for judgment, right? What is used to
और ये रसकुंड क्या है? रसकुंड क्या है? एक न्याय का न्याय का साधन है।
create? It says, words Jesus
आप यूहन्ना बारह के अड़तालीस में देख सकते हैं कि यीशु ने कहा कि जो मेरे वचन है उससे उनका न्याय होगा।
God's word
अंत के समय में मेरे वचन से उनका न्याय होगा, यानी कि परमेश्वर के वचन से लोगों का न्याय होगा। कैसे?
is a Gentile.
उस नगर के बाहर।
The chosen people out and went inside the destroyers.
ये अन्य जाति है, है ना? जिन लोगों को बाहर फेंक दिया गया और वे अन्य जातियों के साथ एक हो गए, वे एक तिहाई एक तिहाई कर मारे गए।
They those who were thrown out in Revelation chapter 6 received judgment
और जिन लोगों को प्रकाशित वाक्य छह में बाहर फेंक दिया गया, उन्हें प्रकाशित वाक्य सोलह में उनका न्याय होता है।
more
और जो लोग बाहर हैं उनके बारे में हम प्रकाशित वाक्य बाईस में भी देख सकते हैं।
judged, but blood comes out. That blood flowed
और जब उनका न्याय होता है तो लहू निकलता है, है ना?
everyone.
और वो घोड़ों की लगाम तक पहुँच जाता है।
Bridle of a horse when people are
तो लहू जो है घोड़े के लगाम तक कैसे पहुँच सकता है?
right?
जब लोगों का न्याय होता है तो ये लहू घोड़ों की लगाम तक कैसे पहुँच सकता है?
Our
तो ये भौतिक नहीं है।
the horse's bridle.
अगर पूरी दुनिया के लोग भी मर जाए तब भी घोड़ों के लगाम तक तो लहू नहीं पहुंचेगा, है ना?
It is a news regarding congregation of heaven's tabernacle.
तो ये किस तरह का वचन है? ये लहू किस तरह का वचन है? ये वचन वो है जो उन विश्वासघाती तंबू के मंदिर के बारे में बताता है।
It doesn't mean it reached ox and
तो ये घोड़ों के लगाम क्या है?
or a person.
बाइबल में घोड़े और लगाम उन लोगों को दर्शाता है जो परमेश्वर के कार्य करते हैं।
It reached as high as a horse's bridle is that it was spread through the mouth
घोड़े, बैल, इनका मतलब क्या है? चरवाहे और परमेश्वर के कार्यकर्ता।
judgment.
और इनके मुँह तक आ पहुँचा। तो ये जो न्याय का जो वचन है वो उनके मुँह तक आ पहुँचा था।
Tabernacle temple destroyed by the destroyers
तो ये जो तंबू का मंदिर है जिसने विश्वासघात किया, इस वचन के बारे में, इस आ, समाचार के बारे में पूरी दुनिया में लोगों को पता चलने लग गया
the Gentiles. This tabernacle became a judge, was judged, and came
कि वे लोग अन्य जातियों के साथ एक हो गए हैं और उनका अंत हो गया है।
spread through the
और ये क्या है? ये सभी पादरियों के पास, सभी उन कार्यकर्ताओं के पास पहुँच गया।
And what it it means it was
और लिखा गया है कि ये 1600 स्टेडिया 1600 स्टेडिया तक बह गया, यानी कि पूरे देश में इसके वचन जो है फैल गए। 1600 स्टेडिया जो है लगभग 300 किलोमीटर है,
country. The reason for this
यानी कि ये पूरे देश में फैल गया।
had 80 branch
और ये जो तंबू का मंदिर है, इसके क्या थे? इसके 80 शाखा चर्चें थी।
The 80 branch churches were changed to Gentile
और ये जो 80 शाखा जो चर्चेस थे, इनका नाम जो है, इनका नाम अन्य जातियों के साथ एक हो गया और उनका न्याय हुआ।
received judgment. Today we looked at Revelation chapter 14.
और आज हमने प्रकाशित वाक्य चौदह के बारे में पढ़ा, तो चलिए आज हम उसका
At the conclusion, Revelation those who go to the kingdom of heaven. They are born of God's harvested from east to west,
निष्कर्ष करते हैं। प्रकाशित वाक्य चौदह में परमेश्वर के जो लोग हैं उन्हें काटा जाता है और उन्हें मुहरित किया जाता है और वे बारह गोत्र के हिस्सा बन जाते हैं।
tribes. To hell.
लेकिन कई लोग हैं जो नर्क जाते हैं।
City, trail, and are the subject.
कौन है वे? वे नगर के बाहर फेंक दिए जाते हैं, वे विश्वासघात करते हैं और वे जंगली पौधे हैं जिनकी कटाई नहीं होती है।
They are to the family carrying out a life of faith to
तो पूरी दुनिया में जितने भी आप लोग हैं, क्या आज हम परमेश्वर के राज्य के हिसाब से कार्य कर रहे हैं?
that kingdom of heaven by believing in Jesus.
सिर्फ चर्च जाना वो वो वो, वो विश्वासी जीवन जीना नहीं है।
Kingdom of heaven harvested and entering the barn.
सिर्फ बाइबल पढ़ना विश्वासी जीवन नहीं है।
That reality as a is thousand of Mount Zion,
सही विश्वासी जीवन है कटनी के समय में कटाई में भाग लेना। और इनकी वास्तविकता क्या है? सिय्योन पर्वत पर जो एक लाख चवालीस हजार प्रथम फल है, लेकिन सिर्फ एक लाख चवालीस हजार उस खत्ते में प्रवेश नहीं करेंगे।
the barn of the kingdom of heaven. There will be
हम देख सकते हैं कि एक लाख चवालीस हजार के मुहूर्त होने के बाद एक महान क्लेश आती है और इस महान क्लेश में से एक महान भीड़ भी निकल आएगी जिसे कोई नहीं गिन सकता, जो यीशु के लहू से धो, यीशु के लहू से शुद्ध होंगे, जो सफेद वस्त्र पहने उस सिंहासन के सामने आएँगे।
the no one Jesus' blood for great tribulation and the time where the great multitude
ये वो महान क्लेश का समय है और ये महान भीड़ भी इस समय बनाई जाती है।
to the
आज जितने भी इस वचन को सुन रहे हैं, इस प्रकट वचन को सीख रहे हैं, आज हमें अलग-अलग सिद्धांतों में, अलग-अलग संप्रदाय में नहीं बंटना है।
divided by nations be the family harvested belongs to
हमें परमेश्वर के वचन से जन्म लेने की जरूरत है।
12
हम सभी उस खत्ते में भाग लेने, उस कटनी में भाग लेने पाए, उस खत्ते में आने पाए, ताकि हम सभी परमेश्वर के संतान कहलाए जा सके।
Jesus. We are
हम सब अंदर से परमेश्वर के हैं और हम सब एक हैं। We are one.
today. Let's
हम चलिए आज के लिए यहाँ अंत करेंगे। तो चलिए प्रार्थना करते हैं।
thankful and grateful Father God, by your grace, open this seminar, and we thank you for allowing many
हे परमेश्वर पिता, जिसके हम आभारी हैं, अपने अनुग्रह से आपने इस सेमिनार का आयोजन किया और आपने कई लोगों को यहाँ आमंत्रित किया।
hearts that participated.
कृपया उन सभी के दिलों पर तू शासन कर जो आज यहाँ जुड़े हैं।
Revelation chapter
आज हमने प्रकाशित वाक्य चौदह के बारे में पढ़ा।
Satan's mark, the seal of God,
हमने देखा कि जिन लोगों को शैतान का चिन्ह मिला और जिनको परमेश्वर की मुहर मिली, उनका परिणाम क्या होता है।
that everyone pull out and Satan's lies from their.
Their hearts and plant the word of
तो आज जो भी लोग इस वचन को सुने, वे लोग शैतान के जो जंगली बीज हैं अपने दिलों से निकालकर वे परमेश्वर के बीज को ग्रहण करें और इस समय हम सब मुहूर्त होने पाए।
hearts so we can continue
हम विनती करते हैं कि तू हमारे दिलों पर शासन कर, ताकि इस मीटिंग को हम अगली बार भी जारी रखें और अगली बार भी ये कार्य हम जारी रख सकें।
sincerely.
ये सारी विनती हम यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन।
Thank you for listening until the end.
तो आज सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
It tells us where all nations will go and worship.
ये हमें बताता है कि सभी लोगों को कहाँ जाने की ज़रूरत है।
Worship God.
वो जगह कहाँ है जहाँ सभी राष्ट्रों को जाने की ज़रूरत है। वो साक्षी के तंबू का मंदिर है
Tabernacle of the testimony is where those who are victorious in Revelation 12 testify.
और साक्षी के तंबू का मंदिर वो जगह है जहाँ वे लोग जो जय पाते हैं, जिनके पास गवाही का वचन है, वे लोग एकत्रित होते हैं।
About
तो अगर आपको प्रकाशित वाक्य में रुचि है तो आपको साक्षी के तंबू के मंदिर में जाने की जरूरत है।
Testimony and prophecy and fulfillment of Revelation, God's new
प्रकाशित वाक्य के भविष्यवाणी और पूर्ति की गवाही, परमेश्वर की नई वाचा। तो आज हमने प्रकाशित वाक्य चौदह के बारे में पढ़ा।
from all over the world.
तो जितने भी पादरी हैं जो पूरी दुनिया से इसे सुनते हैं, जितने भी विश्वासी हैं,
Of God, Bible on the though we may be from different
हम वही एक बाइबल पढ़ते हैं और हम उसी एक परमेश्वर के अंतर्गत हैं।
loving God,
तो चाहे हम अलग अलग भाषा भी क्यों ना बोलते हों, अलग अलग जगह से ही क्यों ना हो, लेकिन हमारे दिल एक होने पाए, हम सब परमेश्वर से प्रेम करने पाए और हम एक उस सच्चाई को ढूँढने पाए।
one truth of God, desire to serve God
हम आज शिनचनजी के जो बारह गोत्र हैं, इस कार्य को पूरा करते हैं और एक विश्वासी जीवन जीते हुए इस वचन को पूरी दुनिया में इसका प्रचार करते हैं।
with all the people, sharing the truth to the whole world upon hearing this Pastors
बहुत सारे जो मीडिया है आज इस वचन को सुनकर इसके बारे में आ, समाचार सुना रहे हैं और बहुत सारे पास्टर जो हैं आज हमारे साथ एमओयू साइन कर हमारे साथ कार्य कर रहे हैं।
is open to anyone who loves God's word. Any
शिनचनजी आज उन सभी के लिए खुला है जो परमेश्वर के वचन के बारे में जानना चाहते हैं और परमेश्वर से प्रेम करते हैं। अगर आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो इस ईमेल या फ़ोन नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और आप हमसे एमओयू साइन कर सकते हैं।
pastors took part in our 12th
और पूरी दुनिया में जितने भी पास्टर्स हैं और विश्वासी हैं जो आज इस प्रकाशित वाक्य के भविष्यवाणी और पूर्ति की गवाही परमेश्वर के नई वाचा सेमिनार में जुड़े हैं, आप सभी का धन्यवाद।
time.
अगली बार भी हमारे साथ रहें ताकि हम प्रकाशित वाक्य के इस गवाही के बारे में पूरी तरह जान सकें।
And offer up the
तो आज सेमिनार यहीं ख़त्म करेंगे और हम प्रभु प्रार्थना में चलेंगे।
Our Father in heaven, hallowed be your
हे हमारे पिता, तू जो स्वर्ग में है, तेरा नाम पवित्र माना जाए, तेरा राज्य आए, तेरी इच्छा जैसे स्वर्ग में पूरी होती है वैसे ही पृथ्वी पर भी हो।
Forgive us
हमारे दिन भर की रोटी आज हमें दे, और जिस प्रकार हमने अपने अपराधियों को क्षमा किया है वैसे ही हमारे अपराधों को क्षमा कर और हमें परीक्षा में ना ला, परंतु बुराई से बचा, क्योंकि राज्य और पराक्रम और महिमा सदा तेरे ही है।
from the evil one. Kingdom, the power.
आमीन।
All the family members of God, I truly.
तो सभी परिवार, परमेश्वर के परिवार के सदस्य, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।